कहते हैं भगवान चाहे तो कुछ भी कर सकता है पीश्वर के आगे किसी की नहीं चलती हमारे भारत में डॉक्टर को भगवान का दर्जा दिया जाता है और इसी तरीके से एक चौका देने वाला मामला सामनी आया है मामला गुजरात के कचके रा पर तहसील के के मोडा गाउं का है यहाँ 70 वर्षिय महिला ने स्वस्त बच्चे को जन दिया है 45 साल बाद घर में खिलकारी गूजने के बाद पूरे गाउं में हुशीकमा हॉल है 70 साल की महिला ने स्वस्त बच्चे को जन दिया है बुजर्ग असिक्षित जोड़े ने शादी के 45 साल बाद विख्यानिक तक्मीक यानी IVF से एक बच्चे को जन दिया इस सिलसले में जानकारी देते हुए डॉक्टर नरेश भानुशाली ने बताया कि यहां आए दमपती के उम्र काफी ज्यादा थी इनको बच्चा होने की कोई उम्मीद नहीं थी पहले हमने उनसे कहा था कि इस उम्र में बच्चा नहीं हो सकता लेकिन इन लोगों को भगवान और डॉक्टर पर बहुत भरोसा था डॉक्टर में आगे जानकारी देते हुए बताया कि दमपती का कहना है हमारे परिवार के अन्य लोगों को बड़ी उम्र में परिणाम प्राप्थ हुआ है इन लोगों ने कहा कि आप अपनी तरफ से कोशिश करें फिर हमारी किस्मत बुजर्ग महिला ने टेस्ट्यूब बेबी से बच्चे को जन दिया है डॉक्टर ने बताया कि बच्चे के जन के बाद से ही दमपती काफी खुश है और हमें भी बहुत खुशी है कहते हैं भगवान चाहे तो कुछ भी कर सकता है इश्वर के आगे किसी की नहीं चलती हमारे भारत में डॉक्टर को भगवान का दरजा दिया जाता है और इसी तरीके से एक चौका देने वाला मामला सामनी आया है मामला गुजरात के कच के रहा पर तहसील के केमोरा गाउं का है यहां सत्तर वर्षिय महिला ने स्वस्त बच्चे को जन दिया है 45 साल बाद घर में किलकारी गुंजने के बाद पूरे काउं में खुशी कमा हौल है 70 साल के महिला ने स्वस्त बच्चे को जन दिया है बुजुर्ग असिक्षित जोड़े ने शादी के 45 साल बाद रेक्यानिक तक्नीक यानी IVF से एक बच्चे को जन दिया इस सिलसले में जानकारी देते हुए डॉक्टर नरेश भानुशाली ने बताया कि यहां आए दंपती की उम्र काफी ज्यादा थी इनको बच्चा होने की कोई उम्मीद नहीं थी पहले हमने उनसे कहा था कि इस उम्र में बच्चा नहीं हो सकता लेकिन इन लोगों को भगवान और डॉक्टर पर बहुत भरोसा था डॉक्टर ने आगे जानकारी देते हुए बताया कि दंपती का कहना है हमारे परिवार के अन्य लोगों को बड़ी उम्र में परिणाम प्राप्थ हुआ है इन लोगों ने कहा कि आप अपनी तरफ से कोशिश करें फिर हमारी किस्मत बुजर्ग महिला ने टेस्ट्यूब बेवी से बच्चे को जन दिया है डॉक्टर ने बताया कि बच्चे के जन के बाद से ही दंपती का की खुश है और हमें भी बहुत खुशी है Sky News Global Report